जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि पूजा करते हैं, पूजा करते समय जो है संभोग की क्रियाएं दिखाई देती हैं, मन विचलित होता है या लगातार इस तरह के ही हमारे साथ जो है कार्य हो रहे हैं। बहुत ही जो है रिक्वेस्टेड ये वीडियो होने वाली है क्योंकि किसी भगत ने जो है हमारे व्हाट्सएप पे बार-बार रिक्वेस्ट करके मैसेज सेंड किए हैं कि हमारे जो है उनका नाम हम गुप्त रखेंगे, तो भाई इसके ऊपर वीडियो बनवाइए ताकि हमें इस विषय में जानकारी पूर्ण तरीके से मिल सके। तो हमारे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता। जब हम भगवान की पूजा करते हैं, ये बात तो मैंने हर वीडियो में आपको बोली है कि भगवान की पूजा, याचना, तपस्या और मंत्र जाप की शक्ति, नाम जाप की शक्ति, जब हम कोई भी शक्ति को जागृत करने की प्रयास करते हैं, कोशिश करते हैं, तो उसका एक अंतिम चरण जरूर होता है जिसमें अंदर एक उबाल आता है। वो एक उबाल आता है ना, जैसे दूध का एक उबाल आ जाता है, उसी प्रकार से जो हमारे शरीर की मलिनता है वो कहीं ना कहीं बाहर आने लग जाती है। लेकिन उस मलिनता का कुछ और प्रकार से प्रभाव भी होता है, कई प्रकार की ये मलिनता होती है। एक तो व्यक्ति जो लंबे समय से पूजा याचना कर रहा है, साधक मंत्र जाप कर रहा है, लगातार प्रयास कर रहा है, कोई पूजा या हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ कर रहा है, तो उसके शरीर की मलिनता कहीं ना कहीं इस, अगर इस प्रकार का कार्य उसके साथ हो रहा है तो उसके शरीर में कहीं ना कहीं जो मलिनता है, अंदर जब कोई किसी नाम की शक्ति का प्रवेश होता है, किसी जाप की शक्ति का प्रवेश होता है, अंदर के विकार जो है, मलिनता जो है, वो कहीं ना कहीं बाहर प्रकट होने लग जाती है। और जब वो मलिनता बाहर प्रकट होती है तो वो मलिनता किसी ना किसी प्रकार के हमें किसी रूप में दिखाई देने लग जाती है। एक तो ये हो गया। दूसरा ये देखा जाता है कि कई संग, कई लोग व्यक्तियों के ऊपर इस प्रकार के मलिन संकट होते हैं जो आदमी को तंग करते हैं, परेशान करते हैं। वो कहीं ना कहीं ये चाहते हैं कि आप भगवान की पूजा ना करें। कहीं ना कहीं आप पूजा करते हो, नाम जाप करते हो, मंत्र जाप करते हो, हनुमान चालीसा करते हो, दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हो, कोई भी आप पूजा करते हो तो उनसे उनको तकलीफ होती है, घुटन होती है। तो वो चाहते हैं कि आप पूजा के चैप्टर से दूर हो जाओ, भक्ति भाव के चैप्टर से दूर हो जाओ। एक ये होता है कि आपके ऊपर विशेष तौर पर आपको मलिन करने के लिए ही भेजा जाता है। कोई ऐसी टारगेट पर चीज भेजी जाती है किसी के घर स्थिति को खराब करने के लिए, जिंदगी को खराब करने के लिए, ताकि ये व्यक्ति इस प्रकार की भोगविलास क्रियाओं में घूमता रहे।
इसके परिवार का ये करा कराई के संकेत भी कुछ ऐसे होते हैं जो आदमी मान लो उसका भक्ति की तरफ ध्यान ही नहीं लगता, कहीं ना कहीं इन चीजों के प्रति जो है भोग विलास के प्रति जो है ये, ये जो है ध्यान जो है ज्यादा रहता है और वो चीजें उनको गलत करती हैं।
ज़्यादा।
गलत करके जैसे कई बारी ऐसी लड़कियां भी होती हैं जो चुराए से कोई चीज किसी लड़की के साथ लग गई और वो चीज खुद पहले ऐसी कुछ गलत थी, तो उसी प्रकार का प्रभाव जो है बॉडी पर छोड़ने लग जाती है। फिर वो अचानक ही उस लड़की के माइंड के अंदर एक बहुत सारे परिवर्तन उत्पन्न होने जाते हैं। जब भी वो पूजा पाठ करती है, भगवान के प्रति भी मलिनता उत्पन्न होती है। कई भक्तों का इस प्रकार का क्वेश्चन भी रहता है कि जब हम पूजा पाठ करते हैं भगवान के प्रति भी मलिनता सामने हम प्रकट नहीं करते, लेकिन मलिनता जरूर विचारों में चलती है। लेकिन इनको पहचानने के संकेत आपके पास ही है। अगर आप लंबे समय से भगवान की पूजा कर रहे हो तो समझ लो ना आपके अंदर की मलिनता जो है शुद्धिकरण में जा रही है। आपके अंदर कोई नाम जाप की शक्ति चल रही है, अंदर से शरीर के अंदर का विकार जो है बाहर आ रहा है और शरीर जो है आपका शुद्ध हो रहा है। अगर इस प्रकार का अगर आप पूजा पाठ कभी कभार करते थे, कभी कभार करते हो और जब आप इस प्रकार का विचार आ रहा है तो कोई चीज चाहती नहीं है कि आप भगवान के प्रति ध्यान दो, भगवान का नाम जपो, भगवान के नाम का सिमरन करो या किस प्रकार का।
हम्म। पूजा पाठ।
कहीं अगर आप इस नाम का सिमरन करने लग गए, भगवान के जाप का सिमरन करने लग गए, तो आ, वो चीजों का अधिकार जो है आपकी बॉडी से बिल्कुल रूप से छूट जाएगा। वो चीजें क्या आएंगी, कहीं ना कहीं आपको उन चीजों से आप राहत मिल जाएगी। तो वो चीजें चाहती नहीं है कि आपका माइंड बदले, आपका माइंड बदले और आप सुधरे। और ये चीजें जो हैं आपको कहीं ना कहीं कलंकित करना चाहती हैं, गलत करना चाहती हैं, ताकि आप दूषित रहो, मलिनता रहो, भोग विलासिक रहो, ताकि आप भगवान को ना पा पाओ।
और कई भक्तों का ऐसा भी होता है जैसे कि साधना कर रहे हैं तो साधना के दौरान इस तरह के संकेत होते हैं, इस तरह की बातें होती है, तो उसका क्या कारण होता है?
हम्म। ये भी इसलिए होता है, ये भगवान की परीक्षाएं भी होती हैं कुछ हमारे सब्र, जैसे जिसका जिस प्रकार का लेवल होगा, जिस प्रकार का उसका आधार होगा, जिस प्रकार का उसका व्यक्तित्व होगा, उसी प्रकार की उसकी जो है परीक्षा चलेगी।
परीक्षा।
जब आप किसी नाम, एक नाम जाप करते हो, मंत्र जाप करते हो, कोई भी शक्ति की आराधना करते हो, तो आपकी परीक्षा तो होना स्वाभाविक है, क्योंकि ये व्यक्ति किस लेवल पर जाकर गिर सकता है, किस लेवल के जाकर मान लो भगवान को पाने की इसकी प्रबल इच्छा तो है, लेकिन ये अपने बॉडी के ऊपर नियंत्रण रख सकता है, अपनी इंद्री के ऊपर नियंत्रण काबू कर पा रहा है या नहीं, ये चीज ये भी देखी जाती है।
नियंत्रण।
भगवान उस प्रकार से आपकी परीक्षा भी लेते हैं उस सब्जेक्ट के ऊपर, जिस सब सब्जेक्ट पे आप वीक हो, आपका वीक जोन है, उसी वीक जोन को वो दबाया जाता है, उसी वीक जोन के ऊपर असर किया जाता है। साधना कर रहे हो, कहीं साधना में सक्सेस होने के लिए अपनी इंद्रियों का वश में होना तो बहुत जरूरी है।
अगर आप आपकी इंद्रियां, आपकी इंद्रियां वश में नहीं है तो कहीं ना कहीं आप विचलित हो सकते हो। साधना, आपकी साधना को करप्ट करने के लिए ये स्वयं भगवान के भेजे हुए यंत्र है। ये अब मन में विलीनता उत्पन्न होना, भक्ति के दौरान होना, तो ये कहीं ना कहीं जो है मलिनता भी है। इसके दो प्रकार के विचार भी उत्पन्न हो सकते हैं। एक ये भी कि अगर आपके अंदर की जो मलिनता है वो बाहर आ रही है, अंदर का जब, क्योंकि मंत्र के जाप में बहुत शक-, ज्यादा शक्ति होती है, नाम में बहुत ज्यादा शक्ति होती है। अगर आपके मन में राम श्री राम श्री राम श्री राम श्री राम, जैसे हमने तीन बार चार, चार बार ये इस मंत्र का जाप लिया, जैसे कि ओम, एक वाइब्रेशन सी उठने लग गई है। ये वाइब्रेशन हमारी मूलाधार चक्र से लेकर सहस्त्रार चक्कर तक एक ऐसी जागृतता उत्पन्न कर देती है जिससे हमारे शरीर के अंदर जो, जो मलिनता है वो बाहर आने लग जाती है, वो मलिनता। और इसमें दोनों बातों का ये भी हो सकता है कि कहीं ना कहीं भगवान आपकी परीक्षा ले रहे हो, आपके शरीर की शुद्धि भी हो रही हो और भगवान भी आपकी परीक्षा ले रहे हो, तो सक्सेस होना भी आपके ऊपर है। अपनी इंद्रियों पर वश पे कंट्रोल करना ही सबसे बड़ी आपका सफलता का सूत्र है। तो आप भगवान के आगे अगर हम चाहते हैं कि उनका आसरा लेकर, तो हम सब कुछ कर सकते हैं, हर, हर क्षेत्र में सफल हो सकते हैं। तो ये कौन सा बड़ा क्षेत्र है? तो अगर इस प्रकार की समस्याएं आपके साथ उत्पन्न हो रही हैं, आपके विचारों में मलिनता उत्पन्न होती है, गलत स्वप्न आते हैं, भोग विलास की क्रियाओं के दृश्य दिखाई देते हैं, तो इस प्रकार की इन चीजों के पीछे इस चीजों का हाथ है जो आपके नाम जाप करने में, मंत्र जाप करने में जो दुविधाएं उत्पन्न हो रही हैं, या आप पूजा पाठ करते हो तो इस प्रकार के भगवान के प्रति विचार आ रहे हैं, तो ये सारी कहानी जो मैंने आपको बताई है इस प्रकार से है।
रुकावट।
तो आप इन चीजों पर इस वीडियो पर देखकर अपने ऊपर पूर्ण रूप से नियंत्रण कर कर, अपने ऊपर कंट्रोल कर कर आप अपनी पूजा के लाइन में और अपने जो भी आप आपने चुना है, मंत्र जाप चुना है, साधना चुनी है, ध्यान रास्ता चुना है, तो आप उस पर खड़े उतर सकते हो। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी, जय माता।